एवरीवन, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं theories of origin of life. बहुत सारी थ्योरीज दी गई थी कि किस तरीके से लाइफ जो है ओरिजिनेट हुई। डिफरेंट जो साइंटिस्ट थे, डिफरेंट जो लोग थे, वो डिफरेंट चीज़ें सोचते थे कि लाइफ जो है किस तरीके से ओरिजिनेट हुई होगी अर्थ के ऊपर। तो सबसे पहले आती है theory of special creation. Theory of special creation ये बोलते हैं कि भगवान ने क्या किया है, लाइफ को क्रिएट किया है, गॉड ने लाइफ को क्रिएट करा है या कोई सुपरनैचुरल पावर थी जिसकी वजह से लाइफ जो है वो क्रिएट हुई है। So according to Bible, God ने जो फर्स्ट मेन और फर्स्ट विमेन थे वो कौन थे? Adam and Eve were the first men and women जो कि अर्थ के ऊपर आए और फिर उन्होंने रिप्रोडक्शन करा और फिर पूरी पॉपुलेशन जो है वो फैल गई। उसके बाद अगर हम बात करें हिंदू माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग, ब्रह्मा जी ने क्या किया, देखो जैसे शिव जी, ब्रह्मा और महेश ऐसे तीन होते हैं ना, तो ब्रह्मा जी ने ऐसा माना जाता है कि उन्होंने क्या किया, लाइफ का ओरिजिनेशन किया। तो मनु और शारदा जो थे, they were the first men and women जो कि उन्होंने अर्थ के ऊपर उनको भेजा। So according to this theory, जो अर्थ पे जो भी ऑर्गेनिजम्स थे वो सेम डे पर ओरिजिनेट हुए। इट मीन्स कि there were no differences in their appearance, but ऐसा तो नहीं है। दूसरी चीज़, according to this theory organisms में कोई Evolution नहीं हुआ, they were created in the present form. जैसे ह्यूमंस आज हैं वैसे ही उस टाइम पर भगवान जी ने बना के भेजे थे। इसका मतलब है कि कोई Evolution तो हुआ ही नहीं, which is not correct, right? Then fully developed, there is no adaptation. तो ऑर्गेनिज्म ने कोई एडेप्टेशन ही नहीं करी एनवायरनमेंट के हिसाब से इस थ्योरी के अकॉर्डिंग। तो ये प्योरली रिलीजियस बिलीव के ऊपर बेस्ड थी, इसका कोई एक्सपेरिमेंटल एविडेंस नहीं दिया गया था। So this theory was on the basis of religious belief के बेसिस पर ये थी। So next is the theory of spontaneous generation. So theory of spontaneous generation ये बोलता है कि लाइफ जो है वो नॉन लिविंग चीज़ों से आई है। लाइफ जो ओरिजिनेट हुई है वो नॉन लिविंग सब्सटेंसेस से ओरिजिनेट हुई है, जैसे मिट्टी, स्ट्रॉ, लीव्स, जो भी ड्राई लीव्स जो नीचे पतझड़ में झड़ जाती हैं।
सो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताती हूँ। सो मान के चलो हम क्या है सेवनटीन सेंचुरी के बंदे हैं, ठीक है? आप सेवनटीन सेंचुरी के साइंटिस्ट हो। आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पे मिट्टी है, मिट्टी में से कोई जानवर निकल आया, तो आपने बोल दिया दिस इज़ स्पॉन्टेनियस जनरेशन. मतलब उनके हिसाब से ये था कि इस मिट्टी से ही क्या आया है, ये जानवर निकला है, इसका ओरिजिन हुआ है। सो वो मानते थे कि नॉन लिविंग चीज़ों से क्या हुआ है, लिविंग चीज़ों का ओरिजिन हुआ है, अपने आप ही निकल आए हैं। लेकिन हमें तो पता है कि ऐसा नहीं है। सो, ऐसे ही उन्होंने देखा हाउस फ्लाइज अपने आप आ जाती है गोबर के आसपास, frogs develop from the rain water अपने आप आ जाते हैं। मतलब इनका कहने का मतलब ये था, जैसे हम घर में ना आप क्या करो, थोड़े से चीनी के दाने, शुगर जो है एक कोने में रख दो, नेक्स्ट डे आके आप देखोगे वहाँ पे चींटियों का झुंड होगा, चींटियाँ जो हैं वो वहाँ पर खा रही होंगी, इतनी भीड़ हो जाएगी चींटियों की वहाँ पर। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि उस चीनी ने ही क्या कर दिया है, चींटियों का ओरिजिन कर दिया है, origin of life जो चींटियों की है वो चीनी से ही आ गई है चींटियाँ बन के बाहर, ऐसा नहीं है। सो, इसका जो मेजर एक्सपेरिमेंट था that was done by Van Helmont. इन्होंने क्या किया था, इन्होंने स्वेट शर्ट ली, शर्ट ली जो कि पसीने से भीगी हुई थी। सो, उन्होंने डर्टी शर्ट्स ली, पसीने से भीगी हुई शर्ट ली एक पॉट के अंदर, एंड उसके अंदर उन्होंने वीट डाला और 21 डेज़ के बाद जब उन्होंने देखा तो वहाँ पर चूहे आ गए, मतलब उसके अंदर से क्या निकले, चूहे निकले। तो उन्होंने बोला कि ये जो डर्टी शर्ट्स थी और जो वीट जो मैंने डाला, इन्हीं से क्या हुआ, चूहों का जन्म हो गया। So that is he was the supporter of spontaneous generation. फिर बाद में इस थ्योरी को डिसअप्रूव कर दिया गया। कुछ साइंटिस्ट आए, Francesco Redi, Lazzaro Spallanzani, Louis Pasteur, इन्होंने इस थ्योरी को रिजेक्ट करा एंड अपने एक्सपेरिमेंट्स दिए। सो, अब देखते हैं जो फ्रांसिस्को रेडी है उन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट दिया था। तो उन्होंने तीन जार लिए, उसमें उन्होंने मीट का टुकड़ा रख दिया। अब पहला जो जार था वो ओपन था, वो बिल्कुल उस पर उन्होंने कुछ नहीं ढका, ओपन था वो। यहाँ पे मैगट्स का मतलब होता है लार्वा ऑफ हाउस फ्लाई। तो अब वो जो ओपन था तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि जो फ्लाइज थी वो वहाँ पर उन्हें मिली, मैगट्स वहाँ पर मिले, मतलब ये फ्लाइज यहाँ पर आई होंगी, इन्होंने क्या दे दिया होगा, अपना लार्वा दे दिया होगा, तो इस मीट के टुकड़े के ऊपर उन्हें क्या मिले, मैगट्स मिले। सो, उन्होंने जो फ्लाइज वहाँ पर आई थी, क्योंकि ओपन था तो वो जो फ्लाइज वहाँ पर आई थी उन्होंने एग ले करा होगा मीट के ऊपर, क्योंकि जार तो ओपन है। सेकेंड टाइम उन्होंने क्या किया, एक जाली से उस जार को ढक दिया, नेट से उस जार की जो लिड थी उसको ढक दिया। उसके बाद में उन्होंने देखा कि जो एग्स थे, जो मैगट्स थे, वो उनको इस नेट के ऊपर मिले, इस नेट के ऊपर मिले।
नाउ जो थर्ड जार था उन्होंने अब उसको सील कर दिया ताकि कुछ अंदर ना जा पाए, बिल्कुल सील कर दिया। सील कर दिया तो वहाँ पर उन्हें कोई मैगेट्स का डेवलपमेंट नहीं मिला। तो उन्होंने ये जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन का थ्योरी था कि नॉन लिविंग चीज़ों से लिविंग चीज़ें ओरिजिनेट हो जाती हैं, वो उन्होंने डिसअप्रूव किया, क्योंकि जो मैगेट्स हैं, जो लार्वा है, वही आगे जाके क्या बनती है, फ्लाई बनती है। लेकिन जब उन्होंने जार को सील कर दिया तो कोई लार्वा उसके अंदर नहीं गया, कोई मैगेट्स उसके अंदर नहीं गए मीट के टुकड़े के ऊपर, देयरफॉर कोई नई फ्लाइज का वहाँ पर जन्म नहीं हुआ। अब लज़ारो स्पेलेंज़ानी, ये एक और साइंटिस्ट थे, इन्होंने भी इस थ्योरी को डिसअप्रूव करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करा था। सबसे पहले उन्होंने अपना एक फ्लास्क लिया, उसके अंदर जो ब्रॉथ था उसको हीट करा, उसके बाद उसको ठंडा करा एंड उस फ्लास्क को खुला छोड़ दिया, ओपन। कुछ देर बाद उनको क्या दिखी कि उस फ्लास्क में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ उनको नज़र आई। अब उन्होंने दूसरी टाइम क्या किया, उसको हीट करा, लेकिन अब उसको सील कर दिया, कॉर्क लगा के उसको अच्छे से सील कर दिया। हीट करने का मतलब है कि वो उन्होंने हीट क्यों किया कि भाई जो भी इसके अंदर पहले कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर कोई प्रेजेंट हो तो वो मर जाए कोई। तो हीट करने के बाद कूल करके उन्होंने ढक्कन लगा दिया एंड उसके बाद उनको कोई ग्रोथ नहीं मिली। लेकिन जैसे ही उन्होंने ढक्कन खोला तो वो जो फ्लास्क था वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भर गया। So he found that new microbes appeared only in the open bottle. तो उनका कंक्लूजन ये था कि जो माइक्रोब्स हैं वो एंटर हुए बॉटल में थ्रू एयर, वो स्पॉन्टेनियसली जनरेट नहीं हुए, अपने आप जनरेट नहीं हुए, वो एयर के थ्रू अंदर एंटर हो रहे हैं। उसके बाद में फाइनल जो आपका एक्सपेरिमेंट आता है that is the Pasteur, Pasteur का एक्सपेरिमेंट, जिन्होंने कि कंफर्म कर दिया कि जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन का थ्योरी है वो बिल्कुल गलत है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने फ्लास्क लिया, उन्होंने स्वान नेक का फ्लास्क लिया। सो ही डिज़ाइंड अ फ्लास्क जिसकी लॉन्ग कर्व्ड नेक है, जिसकी क्या है, जो नेक है वो लॉन्ग और कर्व्ड नेक थी। उन्होंने ऐसा फ्लास्क को डिज़ाइन करा। इस तरीके से उन्होंने फ्लास्क को डिज़ाइन करा है कि जो, अ, फ्लास्क है अगर हम उसको रखेंगे तो उसके अंदर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है एयर से एंटर नहीं कर पाएगा through this neck into the flask. इस तरीके से ही इन्होंने मोड़ मोड़ के ऐसा कर्व करके बनाई है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके अंदर नहीं जा पाएँगे। तो उन्होंने क्या किया, फ्लास्क लिया, उसके अंदर ब्रॉथ लिया, फिर उन्होंने उसको हीट करा, हीट करा ताकि जो भी अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके अंदर हो वो मर जाए। फिर उन्होंने ऐसे ही छोड़ दिया उसको, broth is free of micro organism for a year. उन्होंने वेट करा एक साल के लिए, लेकिन उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कोई ग्रोथ उनको नहीं दिखाई दी। एक साल बाद उन्होंने उस जो फ्लास्क था उसकी नेक तोड़ दी एंड नेक तोड़ने से क्या हुआ? Allowing the air, dust and other particles to enter the broth. And within a minutes उनको दिखाई दिया कि वो जो फ्लास्क था वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भर चुका था। So he clearly shown that microbes जो हैं वो एंटर हुए फ्लास्क में थ्रू एयर। सो उनका जो एक्सपेरिमेंट था, his work convinced all other scientist कि जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन का थ्योरी है वो सही नहीं है, वो बिल्कुल गलत है। सो उन्होंने ये जो कंट्रोवर्सी थी बायोजेनेसिस वर्सेस स्पॉन्टेनियस जनरेशन वो ख़त्म कर दी। नेक्स्ट आता है थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया या कॉस्मोजोइक थ्योरी। इस थ्योरी के हिसाब से life has not originated on earth, life earth पर ओरिजिनेट ही नहीं हुई है, रादर स्पेस से कुछ स्पोर्स जो हैं वो हमारी अर्थ के अंदर आए हैं और वो जो स्पोर्स हैं उन्होंने लाइफ को ओरिजिनेट करा है। सो स्पेस में से कुछ जो स्पोर्स हैं, कोई चीज़ जो है वो अर्थ के अंदर आई है और उससे लाइफ का ओरिजिन हुआ है। लेकिन कुछ साइंटिस्ट ने इस थ्योरी को भी क्रिटिसाइज़ करा, ये थ्योरी भी नहीं माने वो, क्योंकि उन, उन, उनके पास ना कुछ क्वेश्चंस थे रखने के लिए। जैसे उन्होंने पूछा कि जो स्पोर्स थे of life can't survive in the outer atmosphere, कैसे वो सर्वाइव कर गए? इतना एटमॉस्फेयर, इतना हीटअप होता है, इतना गर्म एटमॉस्फेयर होता है, extreme dryness, high temperature, UV rays, इतना एक्सट्रीम टेम्परेचर में वो कैसे सर्वाइव कर गए? फिर आई थ्योरी ऑफ कैटास्ट्रोफिज्म, जो कि क्या थी, एक्सटेंशन थी थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन की। So due to some supernatural powers life originate हुई अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी। किसी सुपरनैचुरल पावर की वजह से लाइफ का ओरिजिन हुआ। So life is originated by the some supernatural power and उसके बाद क्या हुआ, कैटास्ट्रॉफी हुई, यानी कि लाइफ का एंड हो गया, ख़त्म हो गई लाइफ किसी भी जियोग्राफिकल डिस्टर्बेंस की वजह से। सुनामी आई या बाढ़ आ गई या कुछ भी, भूकंप आ गया इतना सारा, ज्वालामुखी फट गई, कुछ भी ऐसा कोई भी डिस्टर्बेंस आई जिसकी वजह से लाइफ जो है वो ख़त्म हो गई। ख़त्म हो गई, लेकिन फिर क्या हुआ, दोबारा लाइफ ओरिजिनेट हुई, फिर से ओरिजिनेट हुई। और जब फिर से लाइफ ओरिजिनेट हुई तो वो डिफरेंट लाइफ फॉर्म थी, मतलब पहले वाले से वो ऑर्गेनिज्म डिफरेंट थे जो अब नई लाइफ आई। तो हेंस ऐसे कई राउंड हुए, कई बारी क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन हुआ लाइफ का, एंड इस वजह से इवॉल्वमेंट हुई।
Evolution हुआ डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म का on earth according to this theory. लेकिन ये थ्योरी भी जो है वो डिसअप्रूव कर दी गई थी। उसके बाद आता है मॉडर्न थ्योरी ऑफ Evolution, या जिसको हम थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution बोलते हैं। सो मिलर एंड यूरे ने क्या किया, they recreated the conditions of prebiotic earth in a closed system. उन्होंने जो प्रिमिटिव अर्थ में जो भी कंडीशंस थी, जैसे कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई था, पहले क्या था, टेम्परेचर जो था वो काफ़ी ज़्यादा हाई था। देखो ये देखिए, ये हमारे पास है प्रिमिटिव अर्थ का, इस टाइप का हमारे पास में कंडीशंस थी। तो ज्वालामुखी फटते रहते थे, टेम्परेचर जो था, temperature was very high and उस टाइम पर कोई फ्री ऑक्सीजन नहीं थी, यानी कि जो एटमॉस्फेयर था वो रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था। और उस टाइम के एटमॉस्फेयर में क्या-क्या चीज़ें थी, methane, ammonia, water vapours, water vapours थे एंड हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा अबंडेंस में थी। तो उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में बिल्कुल वैसा ही इन्वायरमेंट क्रिएट करने की कोशिश करी। सो प्रिमिटिव अर्थ का क्या क्या कंडीशंस थी, रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर, यानी कि कोई फ्री ऑक्सीजन जो था वो प्रेजेंट नहीं था, हाई रेडिएशंस लेवल क्योंकि ओजोन लेयर नहीं थी तो जो यूवी रेडिएशन थी वो आसानी से धरती पर अंदर आ सकती थी, हाई टेम्परेचर था, इलेक्ट्रिकल स्ट्रॉम, बिजलियाँ कड़कती थी उस टाइम पर, बहुत ज़्यादा लाइटनिंग होती थी। So water was boiled to form vapours and then was mixed with methane, ammonia and hydrogen. तो उनके एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया, यहाँ पे देखिए उन्होंने हीट करा है पानी को, उन्होंने गर्म करा ताकि वो पानी के क्या बन जाए, वेपर्स बन जाए। क्योंकि प्रिमिटिव अर्थ में क्या था, इतना ज़्यादा टेम्परेचर था तो पानी जो है वो लिक्विड फॉर्म में नहीं था, वाटर वेपर फॉर्म में था। तो उन्होंने पानी को हीट करके वेपर्स बनाए एंड इधर फिर उस जो हमारी वाटर वेपर्स है उसको किसके साथ मिक्स कर दिया, मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन के साथ में। So the mixture of gases was exposed to an electrical discharge to simulate the lightning. और यहाँ पर फिर उन्होंने क्या किया, यहाँ पर स्पार्क, स्पार्क डिस्चार्ज यहाँ पर लगाया लाइटनिंग, ताकि उनको लाइटनिंग जैसी कंडीशन जो है वो मिल सके। सो इलेक्ट्रॉड्स लगा के उन्होंने स्पार्क क्रिएट करा वहाँ पर।
So this mixture was then allowed to cool and after one week was found to contain some simple amino acids and complex oily hydrocarbons. तो उन्होंने क्या किया, इसको कूल होने के लिए छोड़ दिया एंड एक हफ्ते बाद इसमें देखा कि यहाँ पर नए कॉम्प्लेक्सेस का फॉर्मेशन हुआ है, अमीनो एसिड्स बन गए हैं, कार्बोहाइड्रेट्स बन गए हैं, फैट्स का फॉर्मेशन हो गया है। So based on these findings, it was concluded that under the prebiotic earth conditions, organic molecules could be formed. यानी कि जो लाइफ का ओरिजिन हुआ था उसके लिए ये थ्योरी जो है वो परफेक्ट मानी गई कि उस टाइम पर जो भी कंडीशंस थी लाइफ की वो कुछ इस तरीके की थी जिसकी वजह से लाइफ का ओरिजिन हुआ। तो सबसे पहले क्या हुआ, अटोमिक स्टेज आई। सबसे पहले क्या आई हमारे पास में, अटोमिक स्टेज आई। अटोमिक स्टेज के बाद में आई मॉलिक्यूलर स्टेज। तो मतलब कि जो लाइफ का ओरिजिन है वो कैसे हुआ, केमिकल Evolution से हुआ। पहले एटम्स थे, एटम्स मिलकर क्या बने, मॉलिक्यूल्स बने। उसके बाद में बने early, early organic, organic compound. उसके बाद में बने सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड। उसके बाद में बने कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। फिर पहला सेल का डेवलपमेंट हुआ विच इज़ प्रोटोसेल, प्रोटोसेल बना। फिर उससे बने प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स से बने यूकैरियोट्स। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम डिटेल में पढ़ेंगे केमिकल Evolution के बारे में। सो केमिकल Evolution जो है वो किस तरीके से होता है इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, किस तरीके से जो लाइफ है वो ओरिजिनेट हुई। सो ये कुछ थ्योरीज थी। सो ये Evolution का फर्स्ट लेक्चर था जहाँ पे कि हमने थ्योरीज के बारे में डिस्कस करा, साइंटिस्ट क्या-क्या बिलीफ रखते थे, लोगों का क्या मानना था कि लाइफ जो है वो किस तरीके से ओरिजिनेट हुई होगी अर्थ के ऊपर। So that's all for today. If you like the video, do share it with your friends and subscribe to the channel for more updates. Thank you and have a great day.